Hello everyone, welcome to Cook Easy and Delicious. Cook Easy and Delicious में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पर वीडियो, वो है मिक्सी Cleaning. मिक्सी हम घर में डेली यूज़ करते हैं, कभी चटनी बनाने के लिए, कभी मसाला पीसने के लिए, और नॉर्मली हमारे घरों पर ये वाला Mixer होता है। ये देखिए मिक्सी कितनी गंदी हो चुकी है। मैंने चार पाँच दिन इसे कंटिन्यू यूज़ किया था और मैंने इसे क्लीन नहीं किया क्योंकि मुझे इसकी Cleaning की वीडियो आपके साथ शेयर करनी थी। ये देखिए बहुत ज़्यादा स्टिकी इस पर दाग लग चुके हैं। दो मिनटों में अपनी मिक्सी कैसे क्लीन कर सकते हैं आप, चलते हैं हम, मैं आपको बताती हूँ। बहुत ही आसान तरीका है, आप भी कहेंगे कि पहले क्यों नहीं पता था ये तरीका मुझे। सबसे पहले हम एक कटोरी के अंदर लेंगे टू टेबल स्पून विनीगर और उसके अंदर half tablespoon dish washer gel add कर लेंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर एक बेकार सा टूथब्रश ले लीजिए जिसे आप इस्तेमाल नहीं करते हैं और उसे इस मिश्रण को सारी मिक्सी के ऊपर अप्लाई कीजिए। ये देखिए मिक्सी बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है, तो हमें इस मिश्रण को क्या करना है, मिक्सी के चारों तरफ लगाना है, आगे पीछे जहाँ भी दाग धब्बे हैं सब आसानी से इससे क्या हो जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं, सारी गंदगी निकल जाती है। ये देखिए पीछे वाला पोर्शन भी बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है, मैं इस पर भी अप्लाई करूँगी। नीचे से भी काफ़ी गंदी हो रही है ये। इससे क्या है, मिक्सी के दाग जो है आसानी से छूट जाते हैं। अब हम एक क्लीन क्लॉथ लेंगे और उससे इसे साफ़ करेंगे। ये देखिए अब ये वीडियो कंप्लीट नहीं हुआ है, कभी आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, मेन पॉइंट्स अभी बाकी हैं। ये देखिए सबसे पहले बात करते हैं बारीकी इसके बटन की, तो उसके चारों ओर बहुत ज़्यादा गंदगी थी, मैंने इसे ब्रश से रिमूव कर दिया और इसे मैं आगे पीछे से क्लीन कर लूँगी। बटन क्लीन हो चुका है, अब पीछे वाले पोर्शन को भी साफ़ कर लेंगे। अब बात करते हैं इसकी इस वाले पोर्शन की, तो ये देखिए ये बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है जिसे क्लीन करना आसान नहीं होता और इसमें ब्रश भी नहीं जा पाता, तो मैंने एक ईयरबड की हेल्प से इसे क्लीन कर रही हूँ। उसके बाद देखिए अभी भी कुछ गंदगी बाकी है, तो मैं एक टूथपिक लूँगी, उससे इस गंदगी को रिमूव करूँगी। ये देखिए बारीक बारीक सी गंदगी इससे निकलती है, बहुत आसानी से निकल जाती है। और फिर मैं एक स्क्रू की हेल्प से इस जिसमें हम ग्राइंडर को फिक्स करते हैं इसे निकालूंगी। ये आप ज़रूरी नहीं है कि आप भी इसे निकाल कर क्लीन करें, क्योंकि अगर आप इसके साथ ज़्यादा इसे निकालने की कोशिश करते हैं तो बटन टूट भी जाता है। अगर आसानी से निकल जाए तो अच्छी बात है, वरना तो आप ऐसे ही क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए इसका सार ये वाला जो पोर्शन है इसमें भी हम क्या करेंगे, ईयरबड की हेल्प से इसे क्लीन करेंगे। अब बारी आती है वायर की, तो हम इस मिश्रण को वायर पे भी लगाएंगे और एक कॉटन के कपड़े से इसे भी साफ़ कर देंगे। ये देखिए मिक्सी बहुत आसानी से हमारी पूरी मिक्सी की Cleaning हो चुकी है। Cleaning तो हो चुकी है, अब नेक्स्ट स्टेप है इसकी शाइनिंग का। तो शाइनिंग के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा कोलगेट इस्तेमाल कर रही हूँ। कोलगेट से क्या होता है कि जो इसका वाइट पोर्शन है उसकी शाइनिंग जो है बहुत अच्छे से बाकी रहती है और इसके ऊपर पीलापन जमा नहीं होता। तो उस पीलेपन को दूर करने के लिए, इसकी शाइनिंग को बरकरार रखने के लिए मैं यहाँ पर कोलगेट का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसे क्लीन कर लेंगे। Now मिक्सी बहुत अच्छी हमारी क्लीन हो चुकी है, आप देख सकते हैं कि इस पर कोई दाग धब्बा नहीं रहा और बहुत अच्छे से साफ़ हो चुकी है। अंदर का पोर्शन भी आप देख सकते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching.